गाजिपूर सहर में इन दिनों सीवरेज पाइपलाइन के निर्माण को लेकर जिला प्रसासन के सब जल निगम के दोरा पूरे सहर को खोड डाला गया है और इन खोड़े गए राष्टे में पर किसी भी तरह का कोई बेरिकेटिंग नहीं किया गया है जिसके चलते लोगों का बाहर निकालते हैं यह नजारा रोज का है और पूरे सहर में इन दिनों गड़ा खोड़ा गया है और लगातार आगे भी गड़ा खोड़ा जा रहा है इसको लेकर जिला प्रसासन किसी भी तरक एहतियाद बरतने को तयार नहीं है गाजिपुर के सहरी इलाकों में पिछले 3-4 सालों से स्यूरेज पाइपलाइन को लेकर कारे किया जा रहा है जो जल निगम विभाग के द्वारा करया जा रहा है सालों पुरु तक यह कार सहर के गलियों में होता रहा तो लोगों को दिकतों का कम साबना करना पड़ा वहीं पिछले एक साल से सहरी इलाके में पाइपलाइन डानने का काम सुरू हो चुका है जिसको लेकर अस्थानी लोगों को काफी दिकतों का साबना करना पड़ रहा है गाजिपुर का सन्बजार का इलाका काफी सकरा है और यहाँ पर सुरनकार की दुकानों की संख्या काफी जादे है बावजूद उचके यहाँ पर पिछले एक महिने से भी उपर सिवरेज पाइपलाइन के लिए स्टड़क को खोद दिया गया है लेकिन ना जाने विवाग के द्वारा ऐसा कौन सा काम किया जा रहा है कि एक महिने से उपर हो जाने के बाद भी उस गड़े को नहीं भरा गया बलकि उसके आगे सबजी मंडी, चीतनाथ, इस्टीमर घाट, सुजावलपूर, तुलसिया कपूल, रजदेपूर से इतन इलाकों में भी बड़े बड़े गड़े खोद दिये गए है और इन खोदे गड़ों के आसपास किसी भी तरह का कोई संकेता की या फिर बेरियर नहीं लगाये गया है जिसके चलते रोज मर्रा के काम वाले ब्यक्ति लगातार अपने जीवन को दाव पर लगा कर उसी राष्टे से आवा जा रहे हैं और लगातार इन गड़ों में भी गिर रहे हैं ऐसा ही एक वीडियो मीडिया के आते लगा है जो 12 मार्च की दोपार लगवक्त दो बजे का बताय जा रहा है और इस वीडियो में साब देखा जा सकता है कि गड़े के किनारी से लोग अपनी बाइकों से निकल नहीं और इसी दोरान एक बाइक सवार का संतुलन बिगड़ जाता है और वो अपने बाइक के साथ उस गड़े में गिर जाता है जिसके बाद में अस्थानी लोगों और कार करने वाले लोगों के द्वारब बहार निकाला जाता है झाला जाता है